नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज के इस video में हम बात करने वाले हैं adi ka dard के बारे में, जिसका सबसे कॉमन कॉज होता है heel spur, जिसे calcaneal spur भी कहते हैं। तो इस video में हम इसी topic पर चर्चा करेंगे। दोस्तों यदि adi ka dard के बारे में बात करूं तो आप सभी लोगों ने अपने किसी परिचित के मुंह से ये जरूर सुना होगा कि उन्हें सुबह उठते ही एड़ी में बहुत ज्यादा असहनीय दर्द होता है। जैसे ही वो रात भर सोने के बाद सुबह अपना पहला कदम जमीन पर रखते हैं, उन्हें चलने फिरने में बहुत ज्यादा दिक्कत होती है और जैसे चाकू से एड़ी में चुभ रहा हो इस प्रकार का दर्द होता है। तो दोस्तों ये adi ka dard होता है। दोस्तों यदि आपने कभी महसूस किया हो, आप कभी नंगे पांव चले हो और आपका पांव अचानक से किसी नुकीले पत्थर पर पड़ गया हो, तो दोस्तों पांव में जो दर्द उस समय महसूस होता है, यही दर्द अंदर से उठता है एड़ी वाले रीजन में और ये adi ka dard कहलाता है। इसका सबसे कॉमन कॉज होता है दोस्तों calcaneal spur. अब ये आखिर होता क्या है दोस्तों? बेसिकली हमारे शरीर में जगह जगह हड्डियां हैं। बेसिकली हमारा शरीर हड्डियों का एक ढांचा है और इन हड्डियों के आसपास दोस्तों मसल्स भी होती है, मांस भी होता है, टेंडन्स, लिगामेंट्स वगैरह पूरी संरचना होती है। सामान्य अवस्था में दोस्तों ये किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं देते, किंतु यदि हमारे शरीर में कैल्शियम की मात्रा अचानक से किसी एक जगह डिपॉजिट होने लग जाए, एक जगह कैल्शियम इकट्ठा होने लग जाए, तो दोस्तों ये कैल्शियम इकट्ठा होकर एक गठान जैसी संरचना या ये समझ लीजिए ओवरग्रोथ होकर एक संरचना बना लेता है, जो अपने आजू बाजू के टिश्यूज पर, मांस पर, लिगामेंट्स पर, जो भी आजू बाजू की संरचना है उस पर प्रेशर डालती है, जिसके कारण वहां दर्द उत्पन्न होता है। तो दोस्तों इसी प्रकार की हमारी एड़ी में एक हड्डी है जिसे कैल्केनियस कहते हैं। यदि वहां पर कैल्शियम की ओवरग्रोथ होने लगती है, कैल्शियम इकट्ठा होने लगता है, तो वहां पर दोस्तों कैल्शियम एड़ी की हड्डी पर इकट्ठा होकर एक चाकू की नोक जैसी संरचना बना लेता है और यह संरचना दोस्तों स्पुर कहलाती है। चूंकि ये कैल्केनियस नामक हड्डी पर बनती है, इसलिए इसे जनरली calcaneal spur कहा जाता है। दोस्तों चूंकि नॉर्मल अवस्था में एड़ी की जो हड्डी होती है वो अपने आसपास की जो संरचना होती है, लिगामेंट्स, मसल्स, मांस वगैरह पे कोई प्रेशर क्रिएट नहीं करती, इसलिए नॉर्मली व्यक्ति को चलने फिरने में कोई दिक्कत नहीं होती। किंतु जब कैल्शियम के जमावट के कारण इस प्रकार चाकू की नोक जैसी संरचना बन जाती है दोस्तों, तो चलने चलते समय ये अपने आसपास की जो संरचना है लिगामेंट्स की, मसल्स की, उन पर प्रेशर डालती है, उसमें चुभने लगती है। तो दोस्तों जिसके कारण ये असहनीय दर्द उत्पन्न होता है, जिसे adi ka dard कहते हैं। और ये जो काज है, ये जो चाकू के नोक जैसी संरचना बढ़ जाना होती है, इसे calcaneal spur या heel spur कहा जाता है। दोस्तों ये तो आपने जाना कि आखिर ये चीज क्या है। अब दोस्तों यदि इससे रिलेटेड काज की बात करें या फैक्टर्स की बात करें तो जनरली दोस्तों जो लोग बहुत ज़्यादा ओबेज होते हैं, मोटे होते हैं, उनमें ये समस्या ज़्यादा देखने में आती है। दूसरी बात करें दोस्तों तो ऐसे लोग जो सही साइज के या सही बनावट वाले जूते नहीं पहनते हैं, उनमें भी दोस्तों जूते के अनियमित माप के कारण इस प्रकार की दिक्कतें पैदा हो सकती है। तीसरी बात देखिए दोस्तों, तो जैसे लड़की लोगों में बहुत ज़्यादा ऊंची एड़ी की सैंडल्स पहनने का आजकल रिवाज ज़्यादा बढ़ गया है, तो इस प्रकार जो ऊंची एड़ी पहनते हैं उनमें भी शरीर का वजन जो है वो दोनों पाँव पर नियमित तौर से नहीं पड़ पाता, समान रूप से नहीं पड़ पाता, जिसके कारण भी दोस्तों इस प्रकार के एड़ी का दर्द होने की समस्या शुरू हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों जो लोग बहुत लंबे समय तक लगातार खड़े रहते हैं, जैसे ट्रैफिक पुलिस वाले, या आप देखेंगे कि जो चाट वगैरह बेचते हैं वो सुबह से रात तक लगातार खड़े रहते हैं, या दूसरा ऐसा कोई भी काम करने वाले जो लगातार लंबे समय तक खड़े रहते हैं, उनमें भी इस प्रकार की समस्या पैदा हो सकती है। बहुत ज़्यादा दौड़ने वाले एथलीट लोग या बहुत सारे ऐसे स्पोर्ट्स जिसमें लगातार दौड़ने का काम होता है, जैसे क्रिकेट या फुटबॉल या इस प्रकार के दूसरे खेल, उन खिलाड़ियों में भी दोस्तों, उन एथलीट्स में भी दोस्तों इस प्रकार की calcaneal spur की शिकायत पैदा हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों कॉमनली देखा जाए तो महिलाओं में ये पुरुषों के मुकाबले बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, क्योंकि यदि औसत आप निकालेंगे तो महिलाएं किचन में या घर के दूसरे कामों में लगातार लंबे समय तक खड़ी रहती है, तो उसके कारण भी उन्हें एड़ी के दर्द की शिकायत या heel spur, calcaneal spur की शिकायत दोस्तों पैदा हो जाती है। दोस्तों कई लोगों को कैल्शियम जो सप्लीमेंट्स मार्केट से लेते हैं वो बहुत ज़्यादा लंबे समय तक लेने के बाद भी कैल्शियम की एक्सेस होने के कारण कैल्शियम डिपॉजिट होने लगता है, तो ये भी दोस्तों एक कारण, एक कॉमन काज होता है। और इसके अलावा यदि आपका लीवर सही तरीके से डाइजेशन नहीं कर पा रहा हो, जो कैल्शियम आप खा रहे हैं, ले रहे हैं, वो सही तरीके से बॉडी में समान रूप से वितरित होने के बजाय किसी एक जगह पर इकट्ठा हो रहा हो, तो ये भी एक दोस्तों कारण हो सकता है calcaneal spur का। दोस्तों अब बात करते हैं कि आखिर इसके लक्षण क्या-क्या होते हैं। दोस्तों सबसे पहला और कॉमन लक्षण होता है दर्द, और दर्द की विशेषता ये होती है कि ये यदि आप लंबे समय तक बैठे हैं या आप लंबे समय तक सो गए हैं, उसके बाद आप जैसे ही पहला कदम जमीन पर रखते हैं तब दोस्तों आपको एड़ी में असहनीय चाकू सा चुभने वाला दर्द महसूस होता है। तो अक्सर जो कॉमन शिकायतें मिलती है वो यही मिलती है कि रात भर सोने के बाद जब सुबह उठकर पहला कदम जमीन पर रखते हैं तब बहुत ही ज़्यादा असहनीय दर्द होता है, और जैसे जैसे चल फिर होती जाती है ये दर्द धीरे धीरे कम होता जाता है। दोस्तों दूसरे लक्षण की बात करें तो इन्फ्लामेशन दिख सकता है, मतलब एड़ी वाले एरिया में दर्द तो हो ही रहा है, इसके साथ वहां पर हल्की सी आपको लाली भी दिख सकती है और छूने पर वो जगह थोड़ी सी गर्म भी लग सकती है। दोस्तों तीसरे लक्षण की बात करें तो यदि आप एड़ी वाले प्रभावित भाग को छू कर देखेंगे तो आपको वहां पर बहुत असहनीय दर्द होगा। इसके अलावा आपको लगेगा कि जो एड़ी की सामान्य संरचना होती है वहां पर आपको हल्का सा उभार सा महसूस हो सकता है, मतलब आप ये चीज अपने आप से समझ सकते हैं कि यहाँ पर कोई ना कोई ग्रोथ हो रही है, जिसे सामान्य भाषा में नॉर्मली लोग कह देते हैं कि एड़ी की हड्डी बढ़ रही है। तो ये सब calcaneal spur या heel spur के दोस्तों बहुत ही सामान्य से लक्षण हैं। दोस्तों इसकी पहचान के लिए सिंपल सा इन्वेस्टिगेशन होता है। यदि आप एक्सरे करवाएंगे तो वहां पर बढ़ी हुई हड्डी आपको अलग ही स्पष्ट नजर आ जाएगी। तो केवल इन्वेस्टिगेशन में एक्सरे करवाने मात्र से आप पता लगा सकते हैं कि यह calcaneal spur है, heel spur है या वहां के लिगामेंट, टेंडन वगैरह में किसी प्रकार का दूसरा इन्फ्लामेशन है। दोस्तों अब बात करते हैं ट्रीटमेंट की। तो दोस्तों एलोपैथी में या दूसरे मोड ऑफ ट्रीटमेंट में इसका कोई फिक्स और परमानेंट इलाज मौजूद नहीं है। एलोपैथिक चिकित्सक या तो आपको स्टेरॉइड्स के इंजेक्शन उस हड्डी में लगाते हैं जो बड़ी हुई है, या आपको लगातार दोस्तों दर्द निवारक गोलियां खिलाते रहते हैं जो इसका परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। ज़्यादा ही होता दोस्तों तो कोई सर्जन चीरा लगाने के बाद उस बड़ी बड़ी हुई हड्डी को काट देता है, किंतु इसके बाद भी फिर से दोस्तों यदि आपके कैल्शियम का सही तरीके से वितरण नहीं हो पा रहा है तो फिर से हड्डी दोस्तों बढ़ जाती है। परंतु दोस्तों होम्योपैथिक मोड ऑफ ट्रीटमेंट में या कहें कि होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में इसके लिए बहुत ही अच्छी दवाइयाँ हैं, क्योंकि होम्योपैथी की कुछ दवाई ऐसी है जो बढ़ी हुई हड्डी को गलाने का काम करती है। सबसे आश्चर्यजनक बात यह है कि ये केवल उसी हड्डी को गलाती है जो अपने साइज से ज़्यादा बढ़ रही हो। मतलब एक कितनी आश्चर्यजनक बात है, या ये समझ लीजिए कि पावर ऑफ होम्योपैथी या मैजिक ऑफ होम्योपैथी समझ लीजिए कि जो हड्डी बढ़ी हुई है केवल उसे ही गलाने का काम करती है और जो नॉर्मल दूसरी हड्डियां हैं उस पर किसी भी प्रकार का कोई फर्क नहीं पड़ता। दोस्तों होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की बात करें तो सबसे ज़्यादा यूज होने वाली इस कंडीशन में मेडिसिन है कैलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स पोटेंसी में। दोस्तों कैलकेरिया फ्लोर जो है यदि लो पोटेंसी जैसे सिक्स एक्स में हम लेते हैं तो बेसिकली ये एक बायोकेमिक मेडिसिन हो जाती है। दोस्तों इसका काम बढ़ी हुई हड्डियों को या बढ़ी हुई जो भी कठोर चीज़ें हैं, कठोर ग्रोथ है, हार्ड ग्रोथ है, स्टोनी ग्रोथ है, उसे गलाने का काम करती है। तो आप इसे सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार चार चार गोली लगातार लंबे समय तक लेते हैं तो बढ़ी हुई हड्डी पूरी तरह से दोस्तों गल कर नॉर्मल हो जाती है। दोस्तों दूसरी मेडिसिन होती है थूजा 200 पोटेंसी में पाँच पाँच बूंदे सुबह शाम। थूजा दोस्तों यदि होम्योपैथी में आप पूछेंगे कि शरीर में कहीं पर भी किसी भी प्रकार की ग्रोथ हो रही हो तो ये जो टेंडेंसी बार बार होती है इसे रोकने का काम थूजा करती है। तो इसे आप सुबह शाम पाँच पाँच बूंद ले सकते हैं। इसे ज़्यादा लंबे समय तक नहीं लेना है, केवल शुरुआती सात दिन तक, दस दिन तक, पंद्रह दिन तक, जैसा भी आपका डॉक्टर आपको सलाह करे। दोस्तों इसके अलावा एक और मेडिसिन होती है अमोनियम म्यूर। दोस्तों अमोनियम म्यूर का ये लक्षण होता है कि व्यक्ति लंबे समय तक विश्राम करने के बाद, आराम करने के बाद जैसे ही चलना शुरू करता है उसके पाँव में दर्द, उसके एड़ी में दर्द होने लगता है। तो दोस्तों ये अमोनियम म्यूर का बहुत अच्छा सिम्टम्स है और ये अमोनियम म्यूर थर्टी पोटेंसी में दो से तीन बूंदे सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार ली जाती है। दोस्तों एक और मुख्य मेडिसिन है सिम्फाइटम दो सौ। तो दोस्तों सिम्फाइटम नामक औषधि होम्योपैथी में हड्डियों में आई किसी भी प्रकार की विकृति को ठीक करने का काम करती है। हड्डियों में कैल्शियम एक्स्ट्रा डिपॉजिट हो गया हो या कैल्शियम की कमी हो, दोनों ही चीज को समान अवस्था में लाने का काम दोस्तों सिम्फाइटम करती है। तो दो सौ पोटेंसी में दो दो तीन तीन बूंद सुबह शाम कुछ समय तक लिया जाता है। इसके अलावा दोस्तों रस्टाक्स थर्टी एक मेडिसिन है। तो यदि heel pain हो रहा हो, बहुत ज़्यादा हो रहा हो, साथ में नंबनेस भी हो, तो वहां पर दोस्तों रस्टाक्स थर्टी पोटेंसी में तीन से चार बूंद सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार लंबे समय तक ली जाती है। इसके अलावा दोस्तों एक और मेडिसिन है रूटा थर्टी। तो यदि दोस्तों आपको एड़ी में दर्द होता है और दर्द ऊपर उठकर पीछे की तरफ पिंडलियों तक आ जाता है तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में रूटा थर्टी सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार तीन से चार बूंदें लगातार दी जाती है। इसी प्रकार की एक और औषधि है दोस्तों एसिड बेंजोइकम थर्टी। तो एसिड बेंजोइकम थर्टी भी बढ़ी हुई हड्डियों को नॉर्मल करने का काम करती है, उसको गलाने का काम करती है। तो इसकी भी तीन से चार बूंद सुबह दोपहर शाम आधे कप पानी के साथ ली जाती है। दोस्तों इसके अलावा मेडोराइनम भी ले सकते हैं या आरम मेड भी ले सकते हैं। तो ये सब डिपेंड करता है आपके लक्षणों के ऊपर। आपका होम्योपैथिक डॉक्टर बेहतर तरीके से आपके लिए दवाई सेलेक्ट कर सकता है। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि मन से ट्रीटमेंट ना लें, आप अपनी बीमारी के बारे में अपने होम्योपैथिक डॉक्टर को बताएं, वो इसके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन सजेस्ट करेंगे और बिना किसी सर्जरी के या बिना हैवी स्टेरॉइड्स या, अ, पेन किलर मेडिसिन के कुछ समय में आपकी ये बीमारी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दोस्तों इसके अलावा आपको नॉर्मल जो मैनेजमेंट होता है उसका भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, जो आपको इन कंडीशनों में तुरंत ही आराम पहुंचाएगी। सबसे पहली बात तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपका जो भी आप फुटवियर पहन रहे हैं, चाहे आप ऊंची एड़ी के सैंडल पहन रहे हैं तो उसे बंद कीजिए। यदि आपके शूज़ का साइज सही नहीं है, उसमें जो नीचे शेप होती है आर्च वो सही नहीं है दोस्तों, तो अच्छी क्वालिटी के शूज़ लीजिए जिससे आपके पाँव में आराम सा महसूस हो और आपकी कंडीशन और ज़्यादा ना बिगड़े। दूसरी बात दोस्तों, कभी भी नंगे पाँव, अ, जो हार्ड सरफेस होती है उस पर ना चले। तो सबसे पहले मार्केट जाकर नर्म गद्देदार एक चप्पल सी खरीद लीजिए और घर में अपने डेली कामों को करते समय उस चप्पल को पहनकर ही काम कीजिए ताकि आपको आराम महसूस हो। दोस्तों तीसरी बात, आप बर्फ का उपयोग कर सकते हैं अपनी सूजन को, अपने दर्द को कम करने के लिए। तो एक एक्सरसाइज होती है जो मैं आपको अगले किसी video में बताऊंगा, यहाँ पर शॉर्ट में समझा देता हूँ। आप एक पानी की बोतल को फ्रीजर में रखकर पूरी तरह से दोस्तों जमा लीजिए और उस बॉटल को अपने प्रभावित जिस भी पाँव की एड़ी में दर्द हो रहा है उसके नीचे रखकर अपने पाँव से उसे रोल कीजिए। तो इस प्रकार से दोस्तों बर्फ ठंडक पहुंचाती है, तो सूजन कम करती है और साथ ही साथ उस जगह को सुन्न करने का काम करती है, तो वहां पर आपके दर्द में भी बहुत ज़्यादा आराम होता है। इसके अलावा दोस्तों आप एक सेंधा नमक की डली ले लीजिए और उसे गर्म पानी में घिसकर अपनी एड़ी वाले एरिए पर लगातार घिसिए। तो ये सेंधा नमक भी दोस्तों इन्फ्लामेशन को कम करने का काम तो करता ही है, साथ ही साथ जो बढ़ी हुई हड्डी है उसे भी धीरे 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 काटता हुआ कम करने का काम करता है। तो दोस्तों ये कुछ चीज़ें हैं जिसे यदि आप अपनाएंगे और साथ में होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लेंगे तो आपको आपकी बीमारी में बहुत ही ज़्यादा दोस्तों आराम देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपको अपना वेट भी कम करने की आवश्यकता है ताकि इस दर्द में आपको बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी ना हो। तो दोस्तों ये पूरा वीडियो था calcaneal spur के बारे में, या इसे heel spur कह लीजिए या adi ki haddi ka badna कर लीजिए, जिसके कारण बहुत ही ज़्यादा असहनीय हड्डी का दर्द एड़ी वाले भाग में महसूस होता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो यदि पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे जाकर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।